अस्सलाम वालेकुम dear students, I hope you all are fine. Next chapter है हमारा Genders और ये ग्रामर बुक फोर है। Genders के चैप्टर में डेफिनेशंस जो हैं वो आपके पेपर में इंक्लूडेड नहीं होंगी। These definitions are just for your understanding कि आप अपना कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर कर लें। जेंडर क्या होता है? जेंडर बेसिकली जेंडर की जो डेफिनेशन यहाँ पर दी गई है वो ये है कि gender refers to the classification of nouns. अब ये जो है वो क्लासिफिकेशंस ऑफ नाउन्स है, यानी कि उनको क्लासिफाई किया जा रहा है अकॉर्डिंग टू देयर जेंडर के आया कि वो वर्ड्स मेल फीमेल के लिए यूज़ होंगे या कॉमन मेल और फीमेल दोनों के लिए जो वर्ड्स यूज़ हो सकते हैं वो कॉमन में चले जाते हैं। जेंडर एक क्लासिफिकेशन है नाउन्स की। इससे पहले हमने टाइप्स पढ़ी थी नाउन्स की, कॉमन नाउन, प्रॉपर नाउन और जो कलेक्टिव नाउन्स भी थे। इसके अलावा बहुत सारी टाइप्स हैं नाउन्स की, लेकिन ये क्लासिफिकेशन है जहाँ पर ग्रुपिंग हो रही है अकॉर्डिंग टू जेंडर। अब जो वर्ड्स जो हैं वो मेल्स के लिए यूज़ किए जाते हैं उनको मैस्कुलाइन जेंडर कहा जाता है। जो फीमेल्स के लिए यूज़ किए जाते हैं स्पेसिफिकली जो वर्ड्स फीमेल के लिए यूज़ किए जाएंगे उनको फेमिनिन जेंडर, और जो वर्ड्स दोनों मेल या फीमेल के लिए यूज़ कर सकते हैं उनको कहा जाता है common gender. Let's start reading. The word king refers to a male. अब जो वर्ड है किंग यानी कि बादशाह, वो हमेशा एक मेल के लिए यूज़ किया जाता है, तो इसीलिए उसको मैस्कुलाइन जेंडर कहा जाएगा। द वर्ड क्वीन ये रेफ़र करता है फ़ीमेल को, ख़ातून को, किसी लड़की या औरत को, तो इसीलिए इसे क्या कहा जाता है? Feminine gender. It belongs to the feminine gender. The word queen belongs to feminine gender. अब जो थर्ड एग्जांपल कॉमन जेंडर की दी हुई है वो है डॉक्टर। अगर हम वर्ड डॉक्टर पढ़ें तो हमें बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं होता कि हम एक मेल डॉक्टर की या फ़ीमेल डॉक्टर किसकी बात कर रहे हैं। अगर आप पिक्चर देखते हैं तो आपको लगता है कि हम मेल डॉक्टर की बात कर रहे हैं, लेकिन अगर सिर्फ एक वर्ड डॉक्टर पढ़ा जाए तो हम बिल्कुल भी जो है इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि आया कि मेल या फ़ीमेल की बात हो रही है। इसीलिए ऐसे वर्ड्स जो हैं उनको कॉमन Genders कहा जाता है। इसके अलावा अगर साइंटिस्ट कहा जाए, साइंटिस्ट भी एक कॉमन जेंडर है। और भी कॉमन Genders की कुछ एग्जांपल्स, फॉर एग्जांपल साइंटिस्ट के अलावा साइंटिस्ट के साथ भी आप मेल साइंटिस्ट या फीमेल साइंटिस्ट लगाते हैं। इसी तरह नर्स के साथ आप मेल या फीमेल नर्स लगाते हैं। ज़रूरी नहीं कि नर्स मेल ही हो या फीमेल, वो दोनों हो सकते हैं, मेल भी और फीमेल भी। इसीलिए नर्स जो है वो इटसेल्फ एक कॉमन जेंडर हुआ, क्योंकि उसके साथ जब तक मेल या फीमेल ना लगाया जाए हमें नहीं पता चलता कि आया कि हम मेल की बात कर रहे हैं या फीमेल की बात कर रहे हैं। ऐसे वर्ड्स को कॉमन Genders कहा जाता है। जिनसे पता चल जाए कि हम मेल की बात कर रहे हैं वो होंगे मैस्कुलाइन जेंडर, जिनसे पता चल जाए फ़ीमेल की बात हो रही है वो हैं फेमिनिन Genders, लेकिन जिन नाउन से नहीं पता चल रहा होता कि आया मेल या फ़ीमेल की बात हो रही है उनको कॉमन Genders कहा जाता है। Genders किसको रेफ़र करते हैं? Classification of nouns according to their genders, यानी कि मैस्कुलिन, फेमिनिन या कॉमन। अब जो वर्ड्स हैं जो मेल्स को रिप्रेजेंट करें वो मैस्कुलिन जेंडर, जो फीमेल्स को रिप्रेजेंट करें वो फेमिनिन जेंडर, और जो बोथ मेल्स और फीमेल्स को रिप्रेजेंट कर रहे हों तो वो कॉमन जेंडर कहलाते हैं। एक पूरी लिस्ट जो कि आपको दी गई हुई है ये आपने याद करनी है। उसके अलावा जो एक्सरसाइजेज इसमें दी गई हैं बहुत इजी एक्सरसाइजेज हैं। जो फर्स्ट एक्सरसाइज है इसमें आपने सिंपली अंडरलाइन करना है कॉमन Genders को। Do not rewrite the sentences. आपने कॉमन Genders को अंडरलाइन करना है। आपने देखना है कि किस वर्ड से आपको पढ़कर पता नहीं लगता आया ये लड़के की बात हो रही है या लड़की की, मेल की या फीमेल की, तो आप उन वर्ड्स को अंडरलाइन करेंगे। फर्स्ट वर्ड हॉकर, इसका मीनिंग है जो लोग स्ट्रीट वेंडर्स होते हैं जो घूम फिर कर चीज़ों की ख़रीदो फ़रोख्त करते हैं। इस सेंटेंस में ये कॉमन जेंडर है। नेक्स्ट में मोटरसाइकिलिस्ट, अब मोटरसाइकिल चलाने वाला भी हो सकता है, चलाने वाली भी, इसीलिए यहाँ पर क्लियर नहीं है कि आया लड़की की बात हो रही है या लड़के की, तो इसीलिए ये कॉमन जेंडर होगा। इसी तरह से बाकी सेंटेंसेस हैं, आप लोग ये बहुत आसानी से एक्सरसाइज कर सकते हो। You simply have to underline the common genders. अगली एक्सरसाइज में जो स्पेसेस हैं उनको आप लोगों ने फिलअप करना है। जहाँ पर मेल्स नहीं गिवन उधर मेल को लिखना है, फीमेल जिसका नहीं गिवन वहाँ फीमेल लिखना है, और ये सब जो है आपके इस वाले टेबल में से ही दिए गए हैं। लास्ट एक्सरसाइज जो है वो आपने रीराइट करने हैं सेंटेंसेस, और रीराइट करते वक्त आपने जो बोल्ड वर्ड्स हैं उनको फेमिनिन में करना है। सारे सेंटेंसेस आपने रीराइट करने हैं, और जब आप रीराइट कर रहे होंगे दोबारा लिखते हुए आपने इन बोल्ड वर्ड्स को इनका फेमिनिन में चेंज करना है। For example my uncle has four sons, तो you have you will write my aunt has four daughters. और सब जो बोल्ड लेटर्स हैं इनके फेमिनिन्स आपको टेबल में अवेलेबल हैं, आपको ख़ुद से कहीं से कुछ भी ढूंढना नहीं पड़ेगा, आपने सिंपली वहाँ से देख के उसका फेमिनिन प्लेस करना है और सेंटेंस रीराइट करना है। क्लास फोर्थ के लिए इतना ही है। Do your homeworks. Class six के एक्सरसाइज सेवन जो है आप लोगों ने जो नाइन नाउन्स इन सेंटेंसेस में दिए गए हैं जो अंडरलाइंड हैं आपके लिए पहले से ही अंडरलाइन किए गए हुए हैं, आपने इस पेज पे इस एक्सरसाइज को कंप्लीट करना है।
एक्सरसाइज जो अंडरलाइंड वर्ड्स हैं आपने उनकी क्लासिफिकेशन करनी है, आया ये मैस्कुलिन जेंडर के रो में जाएगा, फेमिनिन या कॉमन। तो बॉय मैस्कुलिन जेंडर में आप सिंपली उसको नंबर वन के आगे मैस्कुलिन में लिख दोगे। लायर, लायर कोई लड़का भी हो सकता है लड़की भी, तो ये कॉमन जेंडर होगा। अब फेमिनिन में ज़रूरी नहीं है कि वन में अगर फेमिनिन में कुछ भी नहीं है तो आप अपनी तरफ से कुछ प्लेस करें, दैट वोंट बी नेसेसरी। उसको बिल्कुल भी आपने अपनी तरफ से कुछ मेंशन नहीं करना। You simply have to put a dash where nothing is belonged. जहाँ पर कोई भी चीज़ बिलोंग नहीं करी वहाँ पर आप सिंपली डैश लगा देंगे। इसी तरह से एक्सरसाइज का जो क्वेश्चन नंबर टू है उसमें आपने देखना है दोनों वर्ड्स कौन सा मैस्कुलिन में जाएगा, कौन सा फेमिनिन में, कौन सा कॉमन में। दो अंडरलाइंड हैं, दो में जाएंगे, जो एक रह जाएगा वहाँ पर आप उस कॉलम में सिंपली डैश लगा देंगे, जिस तरह से यहाँ पर फेमिनिन जेंडर पे लगाई गई थी। नेक्स्ट एक्सरसाइज एट जो है आपने रीराइट करने हैं सेंटेंसेस, जिस तरह से क्लास फोर्थ की लास्ट एक्सरसाइज थी। आपको सारे जो है आपके गिवन टेबल में दिए गए हैं, आप वहाँ से देखकर इनको फेमिनिन या मैस्कुलिन जेंडर जो भी आपने कन्वर्जन करनी है आप इसको फेमिनिन में कन्वर्ट कर सकते हैं। और you have to rewrite the sentences, सिर्फ फेमिनिन्स नहीं लिखना आपने इनके, आपने सेंटेंस को कंप्लीट लिखना है और फेमिनिन के साथ रिप्लेस करके इन बोल्ड वर्ड्स को लिखना है। सिर्फ दो एक्सरसाइजेस हैं, you only have to do these two exercises as your homework. Take care of yourselves, meet you in the next meeting. अल्लाह हाफिज़।